स्वागत अभिनंद नाब सफी का शुब संध्या वेट लिफ्टिंग के विंट में हैं हम जहां भारत एक पड़ी उम्मीद इस समय अपनी नजरों में समेटे हुए है मैं हूं संजे पड़ा दिल भारत के नजरिये से अगर 84 का है तो फर तीसरा अटेम्ट कितने का होगा संजेदा टोक्यों में तीसरा 89 अंसेक्सेस्पुल रहा था मुझे लगता है कि उसको अब टार्गेट ये जरूर करना चाहेंगी मीरा भाई चानू भारत की सबसे बड़ी उम्मीदों में शुमार है इनका एक छोटे से कस्पे से निकलती हुई हिंदुस्तान की सबसे बड़ी प्रतिभाः मीरा भाई चानू इस समय पहली लिफ्ट की तैयारी कर रही है पूरी एक आगरता के साथ पहली लिफ्ट 84 किलो इतना वजन तो ये सपने में भी उठा लेंगी प्रणाम आपको है मीरा भाई गोल्ड मेडल थोड़ी देर में आएगा लेकिन एक लंबे सफर की शुरुआत पहले कदम से होती है और पहला कदम मीरा भाई ने 84 का ऐसे उठाया जैसे उसके लिए कोई परिश्रम करना ही ना पड़ा हो आठ किलोग्राम का सीधा सीधा इन्होंने अंतर क्रियेट कर लिया है दूसरा अटेम्ट मीरा भाई चानू का लोवर बैक पर काफी देर ठहरने के बावजूद काम्याभी के साथ ये अटेम्ट पूरा किया मीरा भाई चानू ने तीम की तीमों ग्रीन लाइट उनके फेवर में परसनल बेस्ट हासिल कर लिया सुनील बिल्कुल बराबरी कर ली है अपने सरवश्रेश्ट नेशनल रिकॉर्ड की और इंटरनेशनल लेवल पर भारत को रेप्रिजेंट करते हुए ये उनका परसनल बेस्ट है अठाए उतनी ही कम है देवी और सज्जनों अपने घर में है अपने आफिस में है कहीं भी है इनके बनी रहे मीरा भाई 88 किलोग्राम का दूसरा जो आपका अटेंट था वो इंटरनेशनल लेवल पर आपका परसनल बेस्ट है और अपनी निकटतम प्रतीद वंद्वी से 12 किलोग्राम की लीड इस भारत की शेरनी ने पहले ही हासिल कर ली है अच्छी बात यह कि उनके पास गवाने के लिए कुछ नहीं था और इसी लिए उन्होंने एक नया टार्गेट सेट किया अपने लिए कि चलिए कोशिश कर दी जाए 90 उठाने की और देखिए कितनी जल्दी उन्होंने बार्बेल को छोड़ दिया जैसे उन्हें लगा कि वो नहीं उठा पाएंगी उन्हो कि वज़े मिलकुल साफ है कि कहीं इंजरी ना हो इंजरी की किसी भी आशंका को टालने के लिए उन्होंने बहुत जल्द ये कारिवाई की शांदार और जो दूसरा अटेम्ट था अठासी किलोग्राम का संजेदा वो गेम्स रिकॉर्ड है वो कॉंपिटिशन रिकॉर्ड भी है इनका पर्सनल बेस्ट भी है और ये मुसकान के साथ जब आप कीरती मान स्थापित करते हैं तो उसका मज़ा भी चार गुना हो जाता है पर्सनल बेस्ट इनका 99 है तो 91 का अटेम्ट लिया जरूर थोड़ा मुश्किल से पर तीनों जज़िस का इनको सखारात्मक उत्तर मिल गया और 74 प्लस 91 यानिकी 165 का टोटल वजन नंबर एक पर है फिलहाल हैना केमिंसकी अगर उसके चार दावेदार हैं दो मेडल्स के हैना केमिंसकी संभवत है फिलहाल नंबर दो पर आ गई है बिलकुल तीनों ग्रीन लाइट्स टोटल लिफ्ट 171 फिलहाल मौरिश्यूसकी मेरी हैनित्तरा नंबर एक पर हैं हैना केमिंसकी नंबर दो पर हैं क्या संगर्श है क्या जद्दो जहद है क्या कश्मकश का दौर है और कितनी खुबसूर्टी के साथ अपने आप को चुनोती देते हुए इसे काम्याबी के साथ पूरा किया है पहला अटेम्ट उन्हें गोल्ड मेडल दिला देगा अगर वो काम्याब रहा एक सो नो किलो पर पहला अटेम्ट लिया है मीरा भाई चानों ने टोकियो अलम्पिक्स में भी जो पहला इनका अटेम्ट था वो 110 का था तो उससे एक किलो ग्राम कम किया है क्योंकि वही काफी है तैयार हो जाईए प्रभू पूरा भारत हाथ जोड़ के प्रातना कर रहा है अपने पहले गोल्ड मेडल के लिए पहले सोने के लिए सोना जितना तपता है उतना ही चमकता है और चानू की चमक से अब सोने के भाग भी जाग गए है पहला गोल्ड मेडल बर्मिंगम 2022 में मीरा भाई चानू ने भारत को दिलवाया है मुबारक मीरा भाई मुबारक भारत ये सोना भी अब स्वरणी मक्षरों में लिखा जाएगा 2018 में गोल्ड मेडल 2022 में गोल्ड मेडल शाबाश मीरा अद्धुत प्रदर्शन किया मीरा भाई चानू ने सबूचे देश की धड़कनों को उन्होंने जिस अंजाम तक पहुचाया वो सच मुच काबिले तारीफ है वर्ल्ड रिकॉर्ड 119 का क्लीन एंड जर्क में इनके नाम है तो 113 इनके लिए क्या चीज़ है मीरा भाई चानू की चुनौती यहां सिर्फ मीरा भाई चानू है गोल्ड जेब में है खुद को बहतर भी किया है हम सब को गौरवान विद भी किया है क्या जबर्दस लिफ्ट क्या वो तीसरे अटेम्ट के लिए भी जाएंगी क्या आपने रिकॉर्ड को और बहतर करने चाहेंगी क्लीन और जर्क के प्रॉसेस में देखिए आप कह सकते हैं कि अगर किसी को सीखना है वेट लिफ्टिंग कैसे की जाए कितने संतुलित तरीके से की जा सकती है इतने बड़े भार को आसानी के साथ कैसे उठाया जा सकता है तो इस लिफ्ट को देखना चाहिए मीरा वाई चानू के प्रदर्शन पर नजर दोडानी चाहिए और 201 का टोटल वेट हो गया है जो की गेम्स रिकॉर्ड है 119 का वर्ल्ड रिकॉर्ड इनके नाम है क्या वहां उनकी नजर है वर्ल्ड रिकॉर्ड से अपने परसनल बेस्ट से थोड़ा सा कम वजन अटेम्ट कर रही है कॉमन्वेल्ट गेम्स का रिकॉर्ड पहले ही कायम कर चुकी है 201 के टोटल वेट के साथ इस नाकामयाबी के कोई माइने नहीं है क्योंकि जो कामयाबी ये पहले ही हासिल कर चुकी है वो ही स्वरनी मक्षरों में लिखी जा चुकी है मुबारक फिर से मीरा बाई चानू और बहुत बहुत धन्यवाद भारत को यहां बर्मिंगम 2022 में पहला गोल्ड मेडल दिलवाने के लिए